Good evening ladies and gentleman, अपना video number 11, chapter 25, 26, 27। Let's see what we have today. First chapter is science and technology वाला। इस चैप्टर के अंदर हमारे लिए कुछ खास था नहीं, सारा करंट पे हमें ध्यान देना है प्रीलिम्स के लिए, तो जितना हो सकता है जितना काम का था मैंने कवर करने की कोशिश की है। Let's move. इसमें science and technology innovation policy आई है 2013 के अंदर, ठीक है, इतना याद रखें। इसके अंदर एक चीज़ थी, एक वर्ड था, मेन पॉलिसी गोल जो था उसका नाम उन्होंने सृष्टि दिया था। ये सृष्टि होती क्या है? Science research innovation system for high technology led path for India, ठीक है। अब ऐसा नाम यही बना सकते हैं इंडिया वाले ही, ठीक है। Science research innovation system for high technology led path for India, इसका नाम सृष्टि था। ये मेन पॉलिसी गोल था हमारी पॉलिसी 2013 का, ठीक है। अब हमने नेक्स्ट उसमें कुछ स्कीम्स बना के रखी हुई हैं, जो यंग टैलेंट होता है, यंगस्टर्स जो होते हैं स्कूल के अंदर, कॉलेज के अंदर, उनको हमें अट्रैक्ट करना है किस चीज़ के लिए? साइंस की तरफ। आज सब देखो तो आई I T करके सीधा एम बी ए करके भाग जाते हैं, ठीक है। तो साइंस से तो कुछ होता नहीं है, साइंटिस्ट की कमी है। आज भी हम इसरो के अंदर देखें तो बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं, डी आर डी ओ के अंदर हमारी हालत ख़राब है, ठीक है। हम अपना सेल्फ सफिशेंट बनना चाहते हैं मैन्युफैक्चरिंग के अंदर, बट नहीं हो पा रहा है। तो इन चीज़ों को सुधारने के लिए हमने क्या किया, एक इंस्पायर नाम का प्रोग्राम स्टार्ट किया है। उसका नाम क्या है? Innovation in science pursuit for inspired research, ठीक है, इंस्पायर, यस, ठीक है। इसको क्या करना है, हमें टैलेंट को बुलाना है साइंस एंड रिसर्च के लिए। इसके अंदर तीन कंपोनेंट हैं, seeds, C N A R C. Seeds किस लिए? Scheme for early attraction of talent है, स्कॉलरशिप है, and then assured opportunity for research careers. अगर आपने पहले आप उनको अट्रैक्ट कर लो, फिर हायर education में उनको स्कॉलरशिप दो और बाद में उनको नौकरी दे दो, ठीक है, रिसर्च सेंटर्स के अंदर, तभी कोई आना चाहेगा। तो ये तीनों कंपोनेंट हो गए इंस्पायर के। Let's move another. जो एक अपॉर्चुनिटी उन्होंने वुमेन साइंटिस्ट के लिए उन्होंने स्टार्ट की है, उसका नाम है किरण। इसकी फुल फॉर्म है knowledge involvement in research advancement through nurturing. तो जहाँ पे किरण नाम आ जाए वहाँ समझ जाना ये लेडीज बेस्ड है। सेवरल इनिशिएटिव है इसमें वुमन के अंदर, इन साइंस के अंदर फ्लैगशिप स्कीम हो गई। करती क्या क्या है कि वुमन क्या होती है यूजुअली, जैसे प्रेग्नेंट हो गई या घर पे कुछ प्रॉब्लम्स हो गई, रिलेशन होना पड़ता है, हस्बैंड कहीं और मूव कर रहा है या वो खुद मूव करने को चाहती हैं, तो अनएम्प्लॉयमेंट हो जाता है उनको, वुमेन साइंटिस्ट को रिलोकेशन की प्रॉब्लम्स आ रही होती हैं स्पेशली। तो उन इश्यूज़ को एड्रेस करने के लिए उन्होंने कई स्कीम बनाई हैं ये रिसर्च के अंदर, टेक्निकल डेवलपमेंट के अंदर, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के अंदर, ताकि किरण के अंदर वुमेन साइंटिस्ट को कंप्लीटली वो एक्सक्लूड ना किया जाए, उनको कंप्लीटली उसके अंदर सिस्टम में रखा जाए। Then climate change, ये department of science and technology वो करता क्या क्या है स्पेशली जो मैंने बताया था आपको बार बार हर उसमें वीडियो के अंदर कहीं ना कहीं बार मेंशन हो रहा है, national action plan for climate change जो है ना पीसीसी वाला, उसमें दो प्लान जो ये हैं, national mission for sustaining the Himalayan ecosystem एक, and national mission for strategic knowledge on climate change दो। ये जो दो प्लान है ना, ये अपना वाला ये डिपार्टमेंट उसको क्या कर रहा है, इम्प्लीमेंट कर रहा है। ये याद रखने हैं हमें, हिमालयन वाला and strategic knowledge on climate change वाला, ठीक है। ऐसा ना हो कि यहाँ पर कुछ ministry of economy environment affair ना लगा के आ जाए, ध्यान रखना। एंड उन्होंने एक हिमालयन क्लाइमेट चेंज पोर्टल भी बनाया है। Let's move. ये सुपर कंप्यूटिंग मिशन है इंडिया, वो मेंटेन कुछ बनाना चाह रहा है अपना सुपर कंप्यूटिंग वाले। कौन कौन उसको मेंटेन कर रहा है? दो डिपार्टमेंट मेंटेन कर रहे हैं, department of science and technology, department of electronic and information technology. सात साल का ये कुछ प्रोग्राम था। इसके अलावा department of science and technology ने एक नया प्रोग्राम स्टार्ट किया है। इस प्रोग्राम का नाम है सत्यम। तो आप सोचेंगे ये जो कुछ कंप्यूटर का नाम होगा होगा, लेकिन ये रियल में है क्या? ये science and technology of yoga and meditation.
तो ये रिसर्च करवा रहे हैं योगा मेडिटेशन के अंदर, उन्होंने प्रोग्राम स्टार्ट किया, नाम सत्यम है, ठीक है। Science and technology in the yoga and meditation. Let's move, then we have Nidhi. What is Nidhi? मैंने बताया था आपको लास्ट वाले वीडियो के अंदर, आपको याद होगा स्टार्टअप वाले स्कीम के अंदर, ठीक है। National initiative for developing and harnessing innovation, ठीक है। डिपार्टमेंट एस एन टी का था, सीमलेस इनोवेशन है, नर्चरिंग करनी है इनोवेशन की, आपको बताया था मैंने उसके अंदर ना। इसके चार पांच वो हैं इसके, आ, वो कंपोनेंट्स हैं इसके, चार कंपोनेंट हैं सॉरी। पहला कंपोनेंट प्रयास है, याद रखना निधि प्रयास क्या है, promotion and acceleration of young and aspiring innovators and startups, ठीक है। तो ये इसका वो है। दूसरा क्या है, आइडिया लेंगे और वहाँ से लेके प्रोटोटाइप में इंक्लूड करेंगे इसको, ठीक है। कि बंदा बोल रहा है कि ठीक है मैंने कुछ बना तो लिया लेकिन मैं करूँ क्या, समझ में नहीं आ रहा होगा, तो निधि वाले आएंगे बोलेंगे हम बताते हैं क्या करना, फिर स्टार्टअप में कंक्लूड करेंगे उसके आइडिया को, ठीक है। फिर आता है एंटरप्रेन्योर इन रेजिडेंस, वो घर बैठ के वो करेंगे। स्टार्टअप निधि एक स्कीम आई है, ठीक है। स्टार्टअप सेंटर कोलैबोरेशन में करने की कोशिश कर रहे हैं, ये हायर लर्निंग वाले हैं मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी के साथ मिलके, ठीक है। तो ये चार पाँच है मेन वाला प्रयास वाला हमें याद रखना है। Then we have मानक। अब उन्होंने मानक स्टार्ट कर दिया, इसमें क्या किया, टेन लाख स्कूल स्टूडेंट को बुलाया उन्होंने और उन्होंने क्या बोला कि आप अपनी किसी भी लैंग्वेज में आओ, ठीक है, कल्चर इंटरव्यू, ये अपना जो इनोवेशन जो पिरामिड है ना उसको बढ़ाना है हमें, ठीक है। ऐसे कि अगर स्टूडेंट्स यहाँ आएंगे फिर अपने क्या बोलते हैं हायर education आ गए, फिर अपने साइंटिस्ट यहाँ निकल के आ गए, तो ये ज़्यादा जितना बड़ा रहेगा उतने ही ज़्यादा ऊपर साइंटिस्ट पहुँचेंगे। तो इस टेन लाख स्कूल स्टूडेंट को उन्होंने किसी भी लैंग्वेज के अंदर बुलाया है और उनको बोला है कि आप हमारे पास आके अपने आइडियाज़ बताएं और उनको आइडियाज़ जो रिलेवेंट होंगे उनको यूज़ करने की कोशिश करेंगे। तो माना कि फुल फॉर्म याद रखना, million minds augmenting national aspiration and knowledge, ठीक है, ये हो गया। Then survey of India आता है, वो भी ministry of science and technology में आता है, ठीक है, याद रखना ये। हाँ, ये कुछ इसमें कुछ खास था नहीं, ये लास्ट में कहीं से पढ़ा था मैंने, तो मैंने लिख रखे थे ये south pole and north pole. हमारे इंडिया के जो एक वो दो मिशन चल, चलते रहते हैं अंटार्कटिका के अंदर और उधर आर्कटिक के अंदर। तो जो हमारे जो वो हैं, जो ये जो वहाँ पे जो ये बेस हैं अंटार्कटिका के अंदर, उनका नाम है मैत्री एंड भारती, ठीक है। और जो अपना नॉर्थ वाला है उसका नाम है हिमाद्री, ठीक है। ये स्वालबार्ड आइलैंड आपको पता होगा नॉर्वे का, ठीक है। तो ये वो उसके ऊपर बेस्ड है ये हिमाद्री, ठीक है। तो याद रखना ये मैत्री एंड भारती साउथ वाले हैं, नॉर्थ वाला हिमाद्री है, गंगोत्री भी साउथ वाला था लेकिन I think बंद हो गया है वो। ट्रांसपोर्ट के अंदर अब देखते हैं रेल, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर आ चुका है, साइंस एंड टेक में इतना ही था हमारे काम का। प्लीज़ आप साइंस एंड टेक के अंदर न्यूक्लियर रिएक्टर के जो तीनों प्लान है जरूर पढ़ लेना है। इंडिया बुक के अंदर नहीं थे तो मैंने कवर नहीं किया है, इसके लिए एक सेपरेट कुछ बनाना पड़ेगा वीडियो, इसमें कवर करना बहुत मुश्किल हो रहा था मेरे लिए, ठीक है। ऑलरेडी बहुत ज़्यादा thirty five, thirty, thirty five slide जाती हैं, ठीक है। <clears throat> और ऑलरेडी थर्टी फाइव मिनट से ज़्यादा किसी भी वीडियो कवर करना बहुत ठीक नहीं रहेगा, अटेंशन आपकी डेफिसिट हो जाता है, <laughs> डिसऑर्डर हो जाता है अपने स्टूडेंट्स के अंदर, ठीक है। तो let's see rail के अंदर हमारे पास क्या क्या है। ये स्कीम आई थी एक यात्री टिकट सेवा केंद्र, ठीक है। तो आप सोचेंगे ये कोई टिकट सेवा केंद्र बनाया होगा उन्होंने, लेकिन इसमें क्या कर रहे हैं, प्राइवेट एजेंट को उन्होंने अलाउ किया है कि आप ये टिकटिंग ये टर्मिनल खोल सकते हैं और ये टिकट बेच सकते हैं।
एक नई स्कीम निकाली विकल्प। विकल्प का मतलब क्या होता है? अल्टरनेट, अल्टरनेटिव। अल्टरनेटिव में क्या होगा कि अगर आपको कोई, अगर कोई वेट लिस्टिंग, वेटिंग लिस्ट मिली है और अगर आपको किसी और मतलब कि उसमें आपने ये, ये विकल्प वाला ऑप्शन चूज़ कर लिया है, तो अगर वेटिंग लिस्ट वाले में अगर आपकी टिकट क्लियर नहीं होती तो जो आसपास कोई और ट्रेन जा रही होगी विद इन थ्री फोर आवर्स के पीरियड के अंदर, तो उसमें आपका अगर रिजर्वेशन कन्फर्म हो रहा होगा तो आपको वहाँ डाल के भेज दिया जाएगा। Then we have Gatimaan Express. Gatimaan Express इन्होंने क्या किया कि first semi high speed train चलाई है। Not it's not a high speed train, it's semi high, ठीक है, आधी हाई है ये, with maximum speed of 160 kilometre per hour. 160 kilometre चली। कहाँ चलती थी पहली बार ये? दिल्ली और आगरा के अंदर। बहुत सा नाटक हुआ था, बार बार अखबार के अंदर, न्यूज़पेपर में, टीवी में, कितना ये इसको बहुत बार दिखाया गया था। तो ये वर्ड इतना फेमस है तो हमें पता रखना है गतिमान एक्सप्रेस क्या थी। विकल्प पता है, यात्री पता है। Then next we have roll on and roll off scheme. इसमें क्या होता है, ये क्या करेंगे, आ, एक दीघा कोई रेल ब्रिज था वहाँ पे गंगा के पास नहीं, वहाँ पे क्या होगा, स्कीम की उन्होंने एक स्टार्ट लॉन्च की थी, लोडेड जो ट्रक होंगे उनको आप फ्लैट वगैरह मूव कर दोगे और, और ट्रेन से लेके चले जाओगे आगे, और फिर वहाँ जाके फिर रोल ऑन कर दे, चढ़ गए, फिर रोल ऑफ कर दे, नीचे उतर गए। तो इससे क्या होगा, रोड के ऊपर जो ऑलरेडी जो ट्रैफिक होगा वो कम होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इतना याद रख लें। अब रेलवे ने कुछ ग्रीन इनिशिएटिव स्टार्ट किए हैं। Let's see green initiative क्या क्या है। 26 मेगावाट का विंड मिल पावर प्लांट स्टार्ट किया उन्होंने। जो ये विंड वाले जो मिल होती हैं, ये प्लांट स्टार्ट कहाँ स्टार्ट किया? जैसलमेर के अंदर। नेक्स्ट इन्होंने ग्रीन डेमो ट्रेन चलाई थी रेवाड़ी रोहतक के बीच में। रेवाड़ी यहाँ हरियाणा में है, रोहतक भी हरियाणा के अंदर, आपको पता होगा ये। Then we have a hybrid toilet system चलाया था उन्होंने। वैक्यूम टॉयलेट सिस्टम था इसके अंदर, पहली बार एक फर्स्ट क्लास एयर कोच में चलाया था। बकवास से कुछ नहीं याद रखना इसको, हमें याद यहाँ पे रखना है। ग्रीन कॉरिडोर, ये बार बार न्यूज़ में आ रहा है, आपको याद होगा। रामेश्वरम वाला एक कुछ स्ट्रेच था, वहाँ पे चलाई थी और गुजरात में चल चुकी है ऑलरेडी ये। इसमें बायो टॉयलेट यूज़ कर रहे हैं लोग और जीरो डिस्चार्ज होगा कि जो अभी आप उसमें यूज़ करेंगे, जो भी जो बाथरूम यूज़ करते हैं या टॉयलेट यूज़ करते हैं, तो उसमें जो भी, जो भी अपना ये एक्सक्रीटा होता है इसको ऑलरेडी डाइजेस्ट कर दिया जाएगा बायो टॉयलेट के अंदर और बाहर कुछ नहीं निकलेगा, ठीक है। तो ये इसकी स्पेशल फैसिलिटी, ये वो देखना, करंट अफेयर जब आप पढ़ रहे होंगे ध्यान देते रहना, दोबारा इसमें वो नाम आ सकते हैं, ठीक है। ये मुझे याद था, मैंने लिख दिए हैं, ठीक है। और एक मिशन में फोर्टी वन के भी स्टार्ट किया उन्होंने, ठीक है। इंडिया बुक नहीं थे, मैंने अपने इसमें दिमाग से लिखे हैं। इसमें क्या कर रहे हैं, फोर्टी वन थाउजेंड करोड़ रुपये बचाने की कोशिश कर रहा है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे। कैसे? एनर्जी कंजम्पशन के अंदर जितना भी बिजली खाते हैं, एनर्जी कंज्यूम करते हैं ऑयल से, डीजल से और ये इलेक्ट्रिसिटी से, उसमें इतना बोल रहे हैं हम ये बचा लेंगे। तो ये मिशन फोर्टी वन के किससे? मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे से है, पैसा बचाने के लिए फोर्टी वन थाउजेंड करोड़ और एनर्जी कंजम्पशन के अंदर बचाने के लिए। अब आ गया रोड, कुछ खास था नहीं, one lakh four seventy five अपना ये किलोमीटर नेशनल हाईवेज है, ठीक है। ये बढ़ता जाता है ऐसे नीचे की तरफ। स्टेट हाईवे और ज़्यादा डेढ़ लाख के आसपास, और बाकी जो रोड है वो है फोर्टी नाइन लाख के आसपास, ठीक है, फिफ्टी लाख ही मान लो। भारत माला प्रोजेक्ट क्या है और सेतु भारतम क्या है, ठीक है, और सागर माला के आपको पता होना चाहिए। भारत माला में आपको पता ही है, इंडिया है जैसे ही ऐसे स्क्वायर सा, तो जितना बॉर्डर एरिया पूरे बॉर्डर एरिया को कनेक्ट करने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। नेशनल हाईवे नेटवर्क बनाया जाएगा, सारा coastal border area, backward area, religious places, याद रखना ये अकेला नहीं है, ये coastal area, border area, backward area, religious places, जहाँ भी ये धार्मिक जगह हैं, टूरिस्ट प्लेसेस जो होंगी, वहाँ सब में क्या करेंगे, बनाएंगे, रिहेबिलिटेशन करेंगे, रोड को चौड़ी करेंगे, ब्रिजेस को बनाएंगे, रेलवे ओवर ब्रिजेस बनाएंगे, अंडर ब्रिजेस बनाएंगे नेशनल हाईवे के ऊपर, और ये नए डिक्लेयर हाईवे बना के इंप्रूव करके उनके डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर जोड़ देंगे।
एक उन्होंने चार धाम यात्रा स्टार्ट की थी। ये चार धाम यात्रा कहाँ पे है? उत्तराखंड में ही है। इनका नाम है केदारनाथ, बद्रीनाथ, यमुनोत्री, गंगोत्री, चारों वहीं पे हैं और ये भारतमाला परियोजना के अंदर ही उन्होंने स्टार्ट किया है। तो आपको पता चल गया मैं क्या कहना चाह रहा था यहाँ पे। नेक्स्ट है सेतु भारतम। सेतु भारतम में उन्होंने क्या किया है, जितना भी रेल है वहाँ पे सेतु होते हैं, जो ये मतलब कि ब्रिजेज होते हैं, यहाँ ब्रिजेज बनाए जाएंगे because जो अनमैंड क्रॉसिंग होती थी उससे काफ़ी एक्सीडेंट होते थे, ठीक है। तो उनके सबके वो ब्रिज बना देंगे तो एक्सीडेंट होना बंद हो जाएंगे। और ये जो हम देखा होगा जब ट्रेन आती थी तो सारी गाड़ियाँ रुकी रहती हैं वहाँ पर जो क्रॉसिंग के ऊपर, वो अब सब बंद होना बंद हो जाएगा, ठीक है। ब्रिजेस बन जाएंगे तो कोई ज़रूरत नहीं रहेगी। सेफ एंड सीमलेस ट्रेवल इसको बोलते हैं, ठीक है। नेशनल हाईवे के ऊपर लॉन्च किया गया था to make all national highways free of railway level crossing. This is big done to prevent all the frequent accident and loss of lives. Next we have, ये याद रखना सी वाला अब आ गया। सी के अंदर आपको सागर वाला तो पता ही होगा, इसमें कुछ दिया नहीं था। सी से हम क्या करते हैं, 95% जो हमारी ट्रेड होती है ना वॉल्यूम से, जितना हम सामान भेज रहे हैं उसमें 95% का जो सामान जो वॉल्यूम जा रहा है वो हमें समुद्र से जाता है। 68% कहाँ जाता है, वो वैल्यू में जो पैसा है वो यहाँ सी से जाता है। Then we have ये शिपिंग, ये बोलते हैं कि जितना आपका शिपिंग अच्छा होगा उतनी आपकी मतलब कंट्री का एक इंपॉर्टेंट वो इंडिकेटर माना जाता है कि वो कंट्री उतनी ही कमोडिटी और सर्विस में अच्छी होगी, ठीक है। एक फिर अपना मिनिस्ट्री ऑफ एविएशन के अंदर हमारा एक गगन स्टार्ट हुआ, आपको पता होगा। गगन की फुल फॉर्म क्या है, GPS aided geo augmented navigation, ठीक है। ये एक ऑगमेंटेड सिस्टम है, हम जो पहले यूज़ करते थे रडार से यूज़ करते थे, बाकी किसी सेटेलाइट से यूज़ कर रहे हैं दूसरों के यूज़ करके। अब उन्होंने इसने एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने और इसरो ने मिलकर तीन फेजेस के अंदर और एक अच्छा सिस्टम बनाया है गगन नाम से, जिसमें जीपीएस सिग्नल को यूज़ किया जाएगा कि प्लेन एग्जैक्टली कहाँ उड़ रहा है, कैसे उड़ रहा है, आसपास में कुछ और नहीं, प्रॉपर उसकी वो उनको वो जगह पता चलेगी अपनी, ठीक है। उसको गगन बोलते हैं। Next we have a ministry of water resource. Water resource का चैप्टर आ चुका है, इसमें देखते हैं क्या क्या है। इस, इसका जो मिनिस्ट्री का पूरा नाम याद रखना आप, ministry of water resources river development and Ganga rejuvenation होगा। इसमें सारी पॉलिसी, सारे प्रोग्राम को हमने वो डेवलपमेंट रेगुलेशन करने की कोशिश की है। अब जो नेशनल वाटर मिशन आ गया अभी, ये इसी के अंडर में आता है, ठीक है। Then we have a conservation of water, सब कुछ है नहीं, इसमें पांच आइडेंटिफाई गोल हैं। कंप्रीहेंसिव वाटर डाटाबेस बनाओ, मतलब डाटाबेस का मतलब सारा जो वाटर कहाँ कहाँ कैसे कैसे अवेलेबल है, कहाँ डेफिशिएंसी है, कहाँ ज़्यादा है, क्या करना है, ये सब डाटाबेस हमारे पास तैयार होना चाहिए। जनता है, सिटीजन जो होती है, स्टेट जो होते हैं, सबको यूज़ करो ताकि कंजर्व पानी बचाया जा सके, पानी बढ़ाया जा सके, पानी ये और प्रिजर्व किया जा सके। वल्नरेबल एरिया वहाँ को फोकस करना है हमें, ये याद रखना। इसके अंदर नेशनल वाटर मिशन में वाटर जो यूज़ एफिशिएंसी है, हम वाटर को जो यूज़ करते हैं वो ट्वेंटी परसेंट अच्छा एफिशिएंसी बढ़ानी है उसकी, ठीक है। फिर एक ये basin level integrated water resource management होता है, एक ठीक, कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है प्रीलिम्स के लिए। Then we have a national water, ये नेशनल वाटर रिसोर्सेज काउंसिल, ये मैंने आपको बताया था अराउंड पॉलिटी वाले चैप्टर मैंने चार पांच वो बताए थे। एड्स काउंसिल हो गया, केंद्रीय हिंदी समिति हो गया, पॉपुलेशन वाला हो गया, ये वाटर रिसोर्स वाला हो गया, इंटीग्रेशन काउंसिल हो गई, नेशनल पॉपुलेशन कमीशन हो गया, और नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल वो अपनी वो हो गई। इनमें सब में पीएम हेड करता है।
और, और क्या बचा, नीति आयोग का पीएम चेयरमैन है, ठीक है, हाँ नेशनल बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ का पीएम चेयरमैन है, ठीक है। तो ये कुछ वो है याद रखना है हमें। इस नेशनल वाटर रिसोर्स काउंसिल में पीएम हेड है, ठीक है। इसका याद रखना कि जो मेंबर्स होते हैं ये कौन कौन होते हैं। यूनियन मिनिस्टर जो होता है इसका वो मेंबर है, रिवर डेवलपमेंट ये इसका मिनिस्ट्री का वाइस चेयरमैन जो उसका वही होगा, यूनियन मिनिस्टर होगा। फिर एक मिनिस्टर ऑफ स्टेट भी होता है इसका, वो भी इसका मेंबर होगा काउंसिल का। बाकी चीफ मिनिस्टर होंगे हर स्टेट वाले, गवर्नर सब इसके मेंबर होते हैं। एक नेशनल वाटर बोर्ड आता है ये, ठीक है। ये वाटर बोर्ड का क्या काम है इस भाई साहब का, ये जो हमारी नेशनल जो वाटर पॉलिसी है ना, इसकी प्रोग्रेस हमने कितनी हुई है, कितना इंप्लीमेंटेशन हुआ है, इसको रिव्यू करने के लिए बनाया था हमने। और ये प्रोग्रेस होती है इसको रिपोर्ट, ये नेशनल जो ये जो वाटर बोर्ड है इसकी प्रोग्रेस को नेशनल वाटर काउंसिल को रिपोर्ट करता रहता है टाइम टू टाइम। इससे होते कौन कौन है, सेक्रेटरीज होंगे कंसर्न यूनियन मिनिस्ट्री के, चेयरमैन सेंट्रल वाटर कमीशन का होगा, चीफ सेक्रेटरी होंगे सारे स्टेट्स के, उसके एंड, एंड जो मेंबर होंगे ये वाटर प्लानिंग प्रोजेक्ट के, सेंट्रल वाटर कमीशन के, ठीक है। नेक्स्ट आ गया जल क्रांति अभियान। ये मोदी गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया 2015 के अंदर, मिशन स्टार्ट किया था। किस लिए स्टार्ट किया था? वाटर कंजर्वेशन, पानी बचाने के लिए, पानी का मैनेजमेंट करने के लिए। किससे? होलिस्टिक अप्रोच से मास मूवमेंट बनाने की कोशिश की जा रही है। मास मूवमेंट का मतलब ये होता है कि जब आप सबको इन्वॉल्व कर लेते हो, जनता भी इन्वॉल्व है, आपकी मिनिस्ट्री भी इन्वॉल्व है, और जो गवर्नमेंट फंक्शनरीज है वो भी इन्वॉल्व हैं, बाकी जो पब्लिक फंक्शनरीज हैं, जो पब्लिक अपने एम पी एम एल ए सारे इन्वॉल्व हैं, तो ये एक, एक मास मूवमेंट बन जाता है कि हर बंदा अपने आप को प्रोजेक्ट का पार्ट फील करना स्टार्ट करता है कि मैं भी इस योजना का पार्ट हूँ। उसको मास मूवमेंट बोलते हैं कि हर बंदा अपने अपने लेवल के ऊपर कुछ ना कुछ करना, उस स्कीम को सक्सेसफुल बनाने के लिए कुछ कर रहा होता है, इसको मास मूवमेंट बोलते हैं। इसके ऑब्जेक्टिव क्या क्या है, ऑब्जेक्टिव देख लो। Grass root involvement of all stakeholders बताया था, वही हो गया, हर बंदा इन्वॉल्व है ग्रास रूट के ऊपर, ठीक है, पंचायती राज, लोकल बॉडीज वगैरह। Adoption and utilization of traditional knowledge, कि जो आपको याद होगा राजस्थान के अंदर हम देखते हैं बावड़ियाँ होती हैं, जहाँ पे भी दिल्ली के अंदर भी आपने देखा होगा बावड़ीज़ हैं कई, ठीक है, ये हौज खास के पास में एक वो कुंड है। तो ये कुंड वुंड जो बनाते थे हम लोग किस लिए बनाते थे? बिकॉज ये ट्रेडिशनल नॉलेज था, हमें पता था पानी कैसे बचाना होता है, ठीक है, वाटर रिसोर्स कंजर्वेशन वाला हो गया। सेक्टर लेवल एक्सपर्टाइज हमें यूज़ करनी है हर डिफरेंट लेवल के ऊपर। जो enhancing livelihood security through water security rural area, होता है क्या, खेतों में पानी है नहीं, पीने के लिए पानी है नहीं, लोग काम क्या करेंगे, तो उसको पानी अगर स्कैर्सिटी हम कंट्रोल कर लेंगे, पानी अच्छा कर लेंगे, कंजर्व कर लेंगे, तो फिर बंदे के पास बाकी ऑप्शन बनना स्टार्ट हो जाते हैं। एक्टिविटीज़ क्या क्या होंगी, उन्होंने एक जलग्राम योजना स्टार्ट की है। जलग्राम योजना में क्या होगा, हर एक वन वाटर स्कैर्सिटी वाला जो होगा ना उसको वाटर सरप्लस कर दिया जाएगा। हर एक गांव चूज करेंगे उस एरिया के अंदर, उस गांव को देखेंगे भैया पानी की कमी है आपके पास, उस पानी की कमी के अंदर जल क्रांति अभियान को बहुत अच्छे से लागू करेंगे और पानी की कमी वाले के अंदर हम पानी से भर देंगे उसकी, उसको वाटर सरप्लस कर देंगे उसको, उसको जल ग्राम योजना बोलते हैं। एक मॉडल कमांड एरिया बनाने की कोशिश कर रहे हैं, पॉल्यूशन कम करेंगे, मास अवेयरनेस करेंगे वगैरह वगैरह, ठीक है। इसमें एक जल मित्रा भी होता है, मैं बाद में कवर करता हूँ उसको। अब ये आ गया प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना आ गई। ये मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर, सॉरी अपने एग्रीकल्चरल चैप्टर मैंने कवर किया था, दोबारा कवर कर लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लेट्स सी आती है नहीं आती है। इसमें तीन कंपोनेंट हैं, ए आई बी पी, ठीक है, ये मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज का था, उस दिन बताया था मैंने आपको। ये क्या करेगा, इनको ए आई बी पी को तीनों को मर्ज कर दिया गया पहली बात तो, ठीक है, लेकिन ये अभी मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज इसको इंप्लीमेंट कर रही होगी अपने लेवल के ऊपर। इसमें मेजर एंड मीडियम इरिगेशन जो प्रोजेक्ट होंगे ना वो आएंगे, याद रखना ये। देन वी हैव ए हर खेत को पानी, एक हर खेत को पानी भी पार्ट हमने इसमें नया बनाया है, जो भी यही मिनिस्ट्री मतलब ये इंप्लीमेंट करेगी। इसके अंदर माइनर इरिगेशन आएंगे, आपको समझ में आ गया होगा, मेजर मीडियम माइनर तीनों इसी मिनिस्ट्री वाले के अंडर में आएंगे। करेंगे क्या क्या, रिपेयर करेंगे, रिस्टोरेशन करेंगे एंड रिनोवेशन करेंगे, ठीक है। ऊपर वाले में फास्टर कंप्लीशन कर रहे थे। इसके अलावा उन्होंने एक जल संचय करने की कोशिश की है। इसका मतलब ये है कि जो ट्रेडिशनल जो वाटर सोर्सेज हैं, अपने कुंड हैं, तालाब हैं, ये बावड़ियाँ हैं, हौद हैं, इन सब की जो कैरिंग कैपेसिटी है ना उसको बड़ा स्ट्रेंथन करेंगे, मतलब उसको अच्छा से बांध देंगे ताकि वो पानी यहाँ पे आके इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाए। फिर आता है रेन वाटर हार्वेस्टिंग। बारिश आई, बहुत सारा पानी आया, लेकिन हमने उसको इकट्ठा नहीं किया, वो पानी बह के चला गया या ज़मीन के अंदर चला गया, तो उसका वो बचा नहीं। अब क्या करेंगे, अगर हमने उसको हार्वेस्टिंग करना है, वो बचाना स्टार्ट कर दिया स्ट्रक्चर के अंदर, तो जल संचय बोलते हैं, जल इकट्ठा करना, संचय का मतलब, ठीक है। अब हर खेत के पानी के अंदर और क्या करेंगे हम, कमांड एरिया डेवलपमेंट करेंगे, नाम याद रख लो बस, कमांड एरिया डेवलपमेंट, ठीक है। पार्टिसिपेटरी इरिगेशन मैनेजमेंट हो गया दूसरा, ऑन फार्म डेवलपमेंट वर्क्स होंगे, फिर grant to water use users association को दिया जाएगा, ठीक है। बिकॉज इतने सारे फंक्शन याद करना मुश्किल है, तो मेन मेन जो वर्ड हमें पता रहे तो हम पता लगा सकते हैं कि ये क्या पूछना चाह रहा है। Command area, participatory irrigation management, farm development हो गया, grant to water use association हो गया। अब ये कुछ चीज़ें थी जैसे ट्रेडिशनल वाटर स्टोरेज सिस्टम वाली, तो ये इसमें आई थिंक इसमें मेंशन थी, ये देख लें आप कौन कौन सी होती हैं। जल मंदिर, इस बार लास्ट ईयर यूपीएससी में सवाल आया भी था, ठीक है, कि वो एक ट्रेडिशनल स्ट्रक्चर का नाम पूछा था, बोला ये किससे रिलेटेड है, वो पानी से रिलेटेड थी, वो वाटर से ना। जल मंदिर गुजरात में है, खत्री कुल जो होती है वो एचपी में है, जाबो याद रखना नागालैंड में होती है, एरी और राउनीज तमिलनाडु के हैं, डोंग्स आसाम के अंदर हैं, कटा बंधाज होती हैं उड़ीसा एंड एमपीज़ के अंदर, ये ठीक है। ये जो होती हैं ये क्या होती हैं कि जो वहाँ के जो लोग होते हैं ना, वो अपने पुराने टाइम से कल्चरल जो ट्रेडिशनल चला आ रहा था, ये पानी बचाने को सिस्टम बना के रखे हैं उन्होंने। जल मंदिर, खत्री कुल, जाबो, एरी उरानी, डोंग्स, कटा बंधाज, उड़ीसा एमपी। पहले वीडियो मैंने आपको बताया था जो नीलगिरी जो है वो अपना वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट का मीटिंग पॉइंट है, नीलगिरी हिल्स जो है। नीलगिरी हिल्स के पांच मैंने ट्राई बताया था कि बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी ने पढ़ा, ठीक है। लेट्स सी उनके नाम क्या क्या होते हैं। ये तो अपने ये हैं, टोडा हैं, कोटा हैं, इरुला हैं, कदम्बा हैं और बरगाज हैं, ठीक है। एक नायकाज हैं, दो तीन और हैं, लेकिन जो पांच पहले जो मैंने नाम बोले हैं, इरुला, कदम्बा, बरगा और अपना कोटा एंड ये टोडा, ये पांचों बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। इरुला अभी न्यूज़ में थी बिकॉज हमारे इरुला क्या है, बहुत अच्छे स्नेक कैचर्स माने जाते हैं, और इनको यूएस के अंदर जो अपना ये आ, कौन सा डिश वो है इधर जो फ्लोरिडा के अंदर क्या है कि वहाँ पे काफ़ी ये लेक वेक्स हैं, तो वहाँ पे काफ़ी उन्होंने अजगर वजगर पकड़ने के लेके गए थे दो बंदों को, उन्होंने काफ़ी सक्सेस मिली थी उनको, तो काफ़ी फेमस न्यूज़ में बार बार नाम आ रहा था उनका। तो ये नीलगिरी हिल्स के पांचों ट्राइब के नाम पढ़ लेना और नेट से उनको तैयार कर लेना। Next we have second जो उसका कंपोनेंट आता है वो आता है डिपार्टमेंट ऑफ लैंड रिसोर्सेज का। ये मिनिस्ट्री रूरल डेवलपमेंट का है। इसमें क्या काम था, integrated water shed management programme, ठीक है, आई डब्ल्यू एम पी। ये क्या करता है, ये वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर करेगा।
ठीक है। कैपेसिटी बिल्डिंग करेगा, एंट्री पॉइंट कराएगा, रिज एरिया, सब कुछ करवाएगा, पढ़ लेना, इसको कुछ खास है नहीं, इसको याद करवाने का कोई तरीका नहीं है, ठीक है। लेकिन रेनफॉल मैनेजमेंट भी याद रखना, फील्ड बंडिंग, कंटूर बंडिंग, ठीक है, ट्रेंचिंग, लैंड लेवलिंग, ये काम इसी में होंगे, इस वाले प्रोग्राम में, ठीक है। Next we have on farm water management. ये थर्ड जो आया था ये एग्रीकल्चर वाले का है, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर का। इसमें वो क्या करेंगे, ऑन फार्म वाटर मैनेजमेंट करेंगे और एक स्कीम उन्होंने छोटी सी और बना दी इसी के अंदर, पर ड्रॉप मोर क्रॉप, हर बूंद पे ज़्यादा अनाज, ठीक है। इसके अंदर क्या करेंगे, ये प्रोग्राम जो मैनेजमेंट होगा, आ, इसमें स्टेट और डिस्ट्रिक्ट के इरिगेशन प्लान बनाए जाएंगे, ठीक है, अलग अलग उनके एक्शन प्लान का अप्रूवल दिया जाएगा, मॉनिटरिंग की जाएगी, ठीक है। इसमें I think कुछ गलत लिख दिया है मैंने कहीं से ना, ये सिंपल यहाँ पे आ जाएं, प्रमोटिंग एफिशिएंट वाटर कन्वेंस, कि जो एफिशिएंट वाटर जो मतलब कि लाना जाना जो पानी होता है उसको कन्वेंस का वो करना, एंड then उनको लाने के बाद पानी को एक ढंग से प्रिसिशन से अप्लाई करना कि हमें जहाँ ज़रूरत है हम वहीं डालें पानी को। तो वो कैसे डालेंगे, ऑन फार्म पे पानी आ चुका है ऑलरेडी, ठीक है, वो डालने के बाद ड्रिप्स हैं, ड्रिप पर होते हैं, स्प्रिंकलर्स हैं हमारे पास, पिवोट्स हैं और rain guns in the farm है। तो ये सब करने से जल सिंचन हो जाएगा। सिंचन मतलब जल को सींचना, आप पानी को अनाज के ऊपर डाल रहे हो, फसलों के जैसे कतार होते हैं तो यहाँ पे एकदम फसल एकदम जड़ों में पानी जा रहा है, उसको जल सिंचन बोला जाएगा। जल संचय किसमें था, पहले वाले के अंदर, जल सिंचन किसमें, थर्ड वाले के अंदर, ठीक है। इसके अंदर माइक्रो इरिगेशन होंगी, ठीक है। ये माइक्रो इरिगेशन स्ट्रक्चर होती हैं यहाँ इस, इस ऑन फार्म वाटर मैनेजमेंट बनाई जाएंगी। मेजर मीडियम माइनर किसमें थी, पहले वाले के अंदर, AIBP के अंदर। अभी क्या है, माइक्रो, ठीक है। इसमें हो जाएगा सोर्स क्रिएशन एक्टिविटी हो जाएंगी, कुछ खास है नहीं इसके अलावा। फिर इसमें सेकेंडरी स्टोरेज सिस्टम बनाएंगे कि जो ऑलरेडी पहले जो बना बन रखी है उसके अलावा हम और बनाएंगे कैनाल सिस्टम के एंड के अंदर, ताकि वहाँ से पानी हम इकट्ठा कर सकें और जब जब बारिश वारिश हो तो बाकी फिर उसकी जब बारिश रुक जाएगी, थोड़ा ड्राई पीरियड आएगा तो हम उसको यूज़ कर सकें। वाटर लिफ्टिंग डिवाइसेज कि पानी कहीं खड्डे में इकट्ठा हो रखा है लेकिन हमारा खेत या जो भी है फार्म थोड़ा ऊपर की साइड में है तो उसको लिफ्ट कैसे किया जाए, डीजल इलेक्ट्रिसिटी से हो जाएगा। थर्ड आ गया कुछ और एक्टिविटीज, एक्सटेंशन एक्टिविटी का मतलब ये होता है कि हम साइंटिस्ट जो होते हैं अपने ICAR Indian Council of Agriculture Research वाले हो गए या कुछ और हो गए, उनकी टेक्निक उनसे लेना और उनको एक्सटेंड करना कहाँ पे, अपने किस जो खेती के अंदर यूज़ करना, उसको एक्सटेंशन बोला जाता है एक तरीके से, ठीक है। क्योंकि एक्सटेंशन जो एग्रीकल्चर एक्सटेंशन के कंटेक्स्ट में यूज़ होता है, ये जो वर्ड है बार बार, स्पेशली यूपीएससी एग्जाम में, वैसे तो एक्सटेंशन बहुत हर जगह यूज़ कर सकते हैं हम लोग, बट एग्रीकल्चर एक्सटेंशन में ही एक्सटेंशन बार बार आता है हर जगह, ठीक है। तो वो जो एक्सटेंशन एक्टिविटीज़ है वो क्या करेंगी, साइंटिफिक मॉइस्चर कंजर्वेशन करेंगी, जो हमारी नमी होती है ज़मीन के अंदर उसको कंजर्व करेंगी। और एग्रोनॉमिक मेजर्स होंगे जैसे क्रॉपिंग अनाइलमेंट करना, कि ताकि अगर एकदम ढंग से अगर हम क्रॉप को लगाएंगे तो पानी उसमें एकदम आराम से उसमें प्रॉपर तरीके से आएगा, मैक्सिमम यूज़ होगा, रेनफॉल अच्छे से होगा तो पानी में जगह ज़्यादा उसको ज़रूरत पड़ेगी नहीं उसको, ठीक है। और बाद इरिगेशन की बहुत कम ज़रूरत पड़ेगी, इसको बोलते हैं जल संरक्षण, ताकि जल को बचाना। तो आपको पता चल गया होगा पहला क्या था, जल संचय था, ठीक है। बीच वाले में कुछ खास था नहीं, कंटूर बंडिंग वगैरह वो थे, लेवलिंग वगैरह थर्ड में आ गए, और ये अपना ऑन फार्म वाला आ गया, जल सिंचन है, माइक्रो इरिगेशन है और जल संरक्षण है। अब आ गया इसी मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्स ने काम क्या किया है, कमांड एरिया डेवलपमेंट करवाता रहता है ये, ठीक है। और उस, उसी प्रोग्राम को उसके अंदर एक कंपोनेंट था reclamation of water logged areas, जहाँ पानी बहुत ज़्यादा होता है, तो पानी ज़्यादा होना भी फसलों के लिए ख़राब होता है, तो उनको रिक्लेम करना, वापस लेना, उनको वापस उनको अच्छे से करना, हर खेत को पानी के अंदर उन्होंने ये स्कीम को भी अंदर कन्वर्ज कर लिया है, ठीक है। तो ये, ये पॉइंट याद रखना, ये मिस कर सकते हैं हम कि यार तीन ही है उसमें, तो नहीं चौथा पॉइंट भी है ये, ठीक है। और ये मिनिस्ट्री से उठाया गया था, किसी को कन्फ्यूजन वहाँ से पढ़ सकते हैं। Next we have central ground water board. इसके अंदर दो फेमस ये बहुत बड़े वाले बोर्ड हैं। बाहर लास्ट ईयर किसी मिहिर शाह की एक रिपोर्ट भी आई थी, उसने बोला था कि दो कमेटी हैं अपनी, central government water board and central water commission को मिला दो, एक नेशनल वाटर कमीशन बना दो। गवर्नमेंट ने मना कर दिया, दोनों लड़ रहे थे आपस के अंदर, काफ़ी न्यूज़ में था। Let's see what we have. Central ground water board क्या होता है, मिनिस्ट्री वाटर रिसोर्स के अंडर में आता है। ये क्या करता है, सारा जो ग्राउंड वाटर के अंदर जो पानी होता है, रिसोर्सेज होते हैं, उसको सबको कंट्रोल करता है। ये साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन है पहली बात तो, ठीक है। डेवलप करेगा और डिसेमिनेट करेगा, कम जो टेक्नोलॉजी उनको बनाएगा, बाद में सबको बांट भी देगा, ठीक है। मॉनिटर करेगा पॉलिसीज़ को, एक्सप्लोरेशन, पॉल्यूशन, ऑगमेंटेशन, इकोलॉजी, सब कुछ ना कुछ देखना नहीं है इसमें। मेजर एक्टिविटीज में आ जाए सीधा। ग्राउंड वाटर का मैनेजमेंट है, ड्रिलिंग करना, देखना कि पानी कहाँ कहाँ कैसे कैसे आएगा, ग्राउंड वाटर लेवल्स का मॉनिटर करना है, कहाँ पानी जैसे ज़्यादा जा रहा है, बार बार आपने अखबार में रिपोर्ट पढ़ी होगी आज यहाँ पानी का स्तर कम हो गया है, यहाँ कम हो गया है, तो ये इस ये ही जो बोर्ड है वो करवाता है, ठीक है। एंड वाटर क्वालिटी देखना, network of ground water observation well बनाना, ठीक है। फिर आर्टिफिशियल रिचार्ज करना कि अगर पानी हमारे बारिश हुई है तो हम उसके आर्टिफिशियल रिचार्ज करने के तरीके बताना उनको, ताकि हम वाटर रेन वाटर को बचा सकें और अपना जो, जो ग्राउंड वाटर है उसको ऊपर ला सकें। और पीरियोडिक असेसमेंट करना ग्राउंड वाटर रिसोर्स कंट्री, मतलब होल कंट्री के लेवल के ऊपर आप इसको वो असेस करोगे, तो ये सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड के काम है, ठीक है। देन वी हैव कुछ और स्टडी भी करता है, जैसे ये ग्राउंड वाटर के एक्सपर्ट में जैसे क्या करता है, डिप्लीशन हो रहा हो, सी वाटर अगर जैसे कच्छ में आ रहा है, उधर अरुणाचल, उसमें अरुणाचल नॉट अरुणाचल क्या बोल रहा हूँ, आंध्र प्रदेश के अंदर वहाँ पानी घुसता रहता है बार बार, ठीक है। वो जो वहाँ पे दो लेक हैं, फिर केरला के अंदर घुसता रहता है, तो ये जो अंदर जो पानी सी वाटर घुसता है तो सॉल्ट साथ में आता है, सॉल्ट आएगा तो अपनी जो फसलें होंगी, अपना जो वेजिटेशन है वहाँ पे जो फ्लोरा है वो ख़त्म होना स्टार्ट हो जाती है। फिर ग्राउंड वाटर कंटामिनेशन आ गया, तो कंटामिनेशन का मैंने आपको एक आई थिंक अगर मैंने आप, आपने आप लोगों ने मेरे वीडियो देखे होंगे प्रीलिम्स वाले, तो उसमें मैंने मेंशन किया था आर्सेनिक वाला हो गया, फिर फ्लोराइड हो गया था, फिर उसमें आयरन था, उसमें यूरेनियम था, ठीक है। तो ऐसे चार पाँच उसमें मैंने डिस्कस किए थे, I think twenty fourth fifth March या ट्वेंटी सेकंड और ट्वेंटी फिफ्थ मार्च के बीच में कुछ वीडियो हैं वो, ठीक है, देख लेना आप इसी चैनल के ऊपर। और सरफेस के और जो ग्राउंड वाटर का यूज़ को भी यही ही बोर्ड कंट्रोल करता है। तो हमारा इसने डिटेल में ही बता दिया है, आप देख सकते हो एक्वीफायर मैपिंग है, formulation of aquifer management plan है ऊपर ही ऊपर, ठीक है, आप ढंग से पढ़ लेना अपने हिसाब से। वाटर सप्लाई के जो इन्वेस्टिगेशन है वो सब बता रहा हूँ मैं, आर्टिफिशियल रिचार्ज मैंने आपको बता ही दिया, ये कराता है ये। फिर अपने सेंट्रल जो ग्राउंड वाटर अथॉरिटी है ये भी इसी के अंडर में आती है, ठीक है। और सेंट्रल जो ग्राउंड वाटर अथॉरिटी है वो section three of environment act के अंडर में आई थी, याद रखना ये, ठीक है, ताकि ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट को प्रॉपर रेगुलेट और कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। उसमें क्या करती है कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, डिप्टी कमिश्नर जो होते हैं रेवेन्यू डिस्ट्रिक्ट वाले, उनको परमिशन दी गई है, उनको पावर दी गई है कि वो परमिशन दें extraction of ground water for drinking वगैरह के लिए। तो याद रखना central ground water authority environmental protection act में आती है। फिर ग्राउंड वाटर डेवलपमेंट के लिए उन्होंने पीरियोडिक असेसमेंट किए, एक हाइड्रोजी प्रोजेक्ट होता है जहाँ पे एक्वीफर मैपिंग की जाती है, वर्ल्ड फंड का है ये प्रोजेक्ट, ये भी इसी के थ्रू करवाते हैं वो लोग। अब आ गया हमारा मेन वाला सेंट्रल वाटर कमीशन, इसमें तीन विंग हैं, design research wing, water planning wing, river management wing. इसमें रिवर वाला सारा काम सेंट्रल वाटर कमीशन भी देख लेता है। काम क्या क्या है देखो, उसमें इनिशिएट करना, कोऑर्डिनेट करना, फर्दर करना। स्टार्ट करेगा, कोऑर्डिनेट करेगा स्टेट गवर्नमेंट से, स्कीम्स को देखेगा, उनके कंजर्वेशन ऑफ जो वाटर रिसोर्स होते हैं रिस्पेक्टिव स्टेट के अंदर। ये फ्लड मैनेजमेंट याद रखना है इसके लिए, ठीक है। इरीगेशन याद रख लेना, ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई याद कर लेना, वाटर पावर जनरेशन याद कर लेना, ये सारे पॉइंट इसमें आते हैं। उसके बारे में आपको पता ही है ग्राउंड वाटर का सारा सिस्टम था, ठीक है, एक्वीफायर ये वो। अब इसमें क्या करेगा ये, ये भी कुछ मतलब ओवरलैप तो करता है, लेकिन ये जो ऑल जो रिवर बेसिन है ना वाटर वाला, ये सब ये देखेगा। वो ग्राउंड वाटर के पीछे पड़ा हुआ था, central water commission all major river basin के पीछे जाएगा, ठीक है। उनके लेवल देखेगा, डिस्चार्ज देगा, क्वालिटी देखेगा, सिल्ट देखेगा, वाटर क्वालिटी मॉनिटरिंग करेगा यहाँ पे, ठीक है, रिवर बेसिन के अंदर। फ्लड फोरकास्टिंग करते हैं, याद रखना ये पॉइंट, ठीक है, ये कराता है central water commission. Survey investigation करेगा, क्या सर्वे करेगा ये, आ, ये डेवलपमेंट ऑफ वाटर रिसोर्स हो गया, इरीगेशन हाइड्रो पावर के लिए जो कुछ स्टेट है नॉर्थ ईस्ट वाले, सिक्किम वाले, यहाँ पे कर रहा है। फिर एक प्रोजेक्ट अप्रेजल कर रहा है ये, ठीक है, कौन से प्रोजेक्ट अप्रेजल करेगा, ये one of the most important activities है इसकी, ठीक है। उसमें करता क्या, टेक्नो इकोनॉमिक अप्रेजल, टेक्नो मतलब टेक्निकल एंड इकोनॉमिक अप्रेजल, कि टेक्निकल कुछ प्रॉब्लम्स तो नहीं है, इकोनॉमिक के अंदर फ़ायदा होगा, नुकसान होगा, कितना खर्चा आएगा इरीगेशन में, फ्लड कंट्रोल में, मल्टीपर्पज़ जो प्रोजेक्ट होते हैं ना अपने जो पानी वाले बांध वांध वाले, तो ये यही करता है। नेक्स्ट भी हमारे ग्लेशियल जो लेक होती हैं ऊपर जो वहाँ पे इधर हैं अपनी इसमें हिमाचल में, उत्तराखंड में, और ऊपर कौन सा है उधर जे एंड के के अंदर, तो ये मॉनिटर करता है ये, ठीक है। हाइड्रोलॉजिकल स्टडीज़ करेगा, डिजाइन कंसल्टेंसी बताएगा जो रिसोर्स प्रोजेक्ट होते हैं, ये बाकी कंट्रीज़ को भी हेल्प करता है, ये नेबरिंग कंट्रीज़ को। डैम रिहेबिलिटेशन एंड इंप्रूवमेंट जो प्रोजेक्ट होते हैं ये भी यही करवाता है, ठीक है। तो काफ़ी कुछ करवाता है ये। फिर इसने एक ये लार्ज डैम का एक लार्ज डैम डैम्स का एक ये रजिस्टर बना के रखा हुआ है। Water source resource information system है इसके पास में, ये इसने दोनों ने मिलकर बनाया, याद रखना। ये सेंट्रल वाटर कमीशन इसरो ने मिलकर बनाया वाटर रिसोर्स इन्फॉर्मेशन सिस्टम। कुछ खास याद रखने की जरूरत नहीं है, ट्रेनिंग कैपेसिटी वगैरह काफ़ी हो गया। Next we have a national water development agency. जितने भी मैंने ऑर्गेनाइजेशन बताई हैं, अगर आप तीन तीन पॉइंट भी याद रख लेंगे तो भी अपना एमसीक्यू सही हो जाएगा, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से देखो कि कैसे याद करना है, इसका पीडीएफ का वो प्रिंट आउट ले लेना और टिक लगा लेना कि ये, ये मुझे चार चार पॉइंट याद करने हैं, ठीक है। बिकॉज सब कुछ बताना तो क्या होता है, कई बार आपको क्लैरिटी भी लानी जरूरी होती है। क्लैरिटी के बाद में केवल आपको केवल एक ब्रॉड आउटलाइन चाहिए एक एमसीक्यू सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो इसलिए मैंने काफ़ी कवर करने की कोशिश की है। और देखो India year book में क्या है कि ज़्यादातर कुछ समझाना होता नहीं है, एटलीस्ट पता चल जाए कि हमें पढ़ना क्या है और क्या और उसमें क्या चार चीज़ इंपॉर्टेंट है, बस उतना ही देखना होता है, ठीक है। फिर भी लेट्स सी नेक्स्ट आ गया। अब जो नेशनल वाटर डेवलपमेंट एजेंसी है, इसका देखिए चार पॉइंट बताता हूँ कैसे। पहला अपना प्लान क्या था इसके अंदर, ये आ गया अपना नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान नीचे, ठीक है। नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान है किस चीज़ का ये देखो, ये जब हमारे जो ये पेनिनसुलर रिवर सिस्टम था, इनको आपस में जोड़ने का जो प्लान था इंटरलिंकिंग वाला, इसको ही हम पहले नेशनल वाटर पर्सपेक्टिव प्लान बोलते थे। धीरे धीरे हिमालयन वाला रिवर अभी हमने स्टार्ट कर दिया है, केन बेतवा स्टार्ट हो चुकी है, उधर से गोदावरी वाले ने जो अपना ये था एक पोलावरम प्रोजेक्ट के थ्रू और कृष्णा को जोड़ने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। तो जो ये इंटरलिंकिंग हो रही है रिवर्स ही, इसी को नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान बोलते हैं। और जो नेशनल वाटर डेवलपमेंट एजेंसी जो है ना, ये सब इसी को देखती है, वो सारा काम इसी के अंडर में आता है, ठीक है। अब देख लो 1982 में आया था, ऑटोनोमस सोसाइटी थी, इसका काम क्या था, स्टडीज़ करना साइंटिफिक बेसिस के ऊपर और देखना कि हम क्या कर सके peninsular river development component of national perspective का शेप दे सक दे सकते हैं, दे सकते हैं। 1999 के नहीं, इसमें 82 में तो वो था, और 1990 के अंदर बोला गया कि आप हिमालय वाला भी ले लो। अब इसने अपना सारा काम कर दिया है और मॉडिफाई कर दिया है इसने, ताकि वेरियस लिंक प्रपोजल्स हो गए, प्री फिजिबिलिटी रिपोर्ट हो गए, इंट्रा स्टेट लिंक भी हम देख रहे हैं इसके अंदर। मिनिस्ट्री जो इरिगेशन को अब चेंज करके मिनिस्ट्री वाटर रिसोर्स बन गया है, तो सेंट्रल वाटर कमीशन ने एक प्लान बनाया था और वो ताकि इंटर जो बेसिन जो ट्रांसफ़र होता है जो पानी का, एक रिवर जा रही है इधर से एक इधर जा रही है, तो ये ट्रांसफ़र करने वाला ये सारा काम इसी के अंडर में आता है। चलो जो केन बेतवा बता दें आप, तो आप इस चंबल ऊपर जा रही होती है, ठीक है, ये केन है यहाँ पे, ये बेतवा है, यहाँ से पानी ऊपर जाएगा ऐसे, ठीक है। यहाँ पन्ना नेशनल पार्क है, ये पता ही होगा आपको, ठीक है। ये ईस्ट में है, ये वेस्ट में है, आ, कुछ खास है नहीं इसके अंदर। ये दो पॉइंट याद रखना। जल मंथन हुआ था एक, जल मंथन क्या चीज़ है, ये अपनी थ्री डे कॉन्फ्रेंस थी 2015 में हुई थी, इसमें various issue of water conservation discuss किए गए थे और मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज ने की थी। तो मैंने जो दो तीन पॉइंट और लिख दिए हैं। तो जल मंथन हुआ तो ऊर्जा संगम भी हुआ था। अब ऊर्जा संगम क्या हुआ था, शेपिंग इंडियाज एनर्जी सिक्योरिटी। इसमें अपने जो कैबिनेट के मिनिस्टर आए, पॉलिसी मेकर्स आए थे, चीफ एग्जीक्यूटिव आए थे, इन्होंने सबने क्या किया था, contemporary challenges, opportunity of shaping the energy security of India सब किया किया गया था। पिछले वीडियो के अंदर भी ये मैंने मेंशन किया था। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ इनका काम था, ये एनर्जी सिक्योरिटी का सारा जो सिस्टम हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट we have ज्ञान संगम। अब ज्ञान संगम आपको पता ही है, पब्लिक सेक्टर बैंक वाले आए थे, गवर्नमेंट के फाइनेंस इंस्टीट्यूशन आए थे, इंश्योरेंस कंपनीज आई थी, सबने मिल के यहाँ पे बातें की थी। ये पुणे में हुआ था, ठीक है। और कुछ खास था नहीं इसके अंदर। फिर राजस्व ज्ञान संगम आया था। अभी टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन के राजस्व का मतलब क्या होता है, रेवेन्यू, तो रेवेन्यू डिपार्टमेंट आ गया। रेवेन्यू डिपार्टमेंट कौन कौन से आते हैं, सीबीडीटी आता है और सीबीईसी आता है, डायरेक्ट टैक्सेस वाला और एक्साइज एंड कस्टम वाला। इन दोनों के मिलकर बातें की थी, काफ़ी पीएम ने भी इनको ज्ञान दिया था, उन्होंने सुना भी था, काफ़ी इंप्लीमेंट भी हुआ है चीज़ें। अब ऐसी एक कमेटी और होना स्टार्ट हो गई है दिल्ली के अंदर, उसका नाम है रायसीना डायलॉग। ये इंडिया बुक में नहीं है, मैं अपने हिसाब से बना के दिखा रहा हूँ आपको, ठीक है। रायसीना डायलॉग जो है एक एनुअल कॉन्फ्रेंस होती है दिल्ली के अंदर। ये बेस्ड किस पे है, ये ये बेस्ड है संग्रीला डायलॉग के ऊपर, ठीक है। बाद में बताऊंगा संग्रीला क्या होता है।
इसमें मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर, ठीक है, इंडिया वाली, और ऑब्जर्वर एक रिसर्च फाउंडेशन एनजीओ है, इंडिपेंडेंट थिंक टैंक है एक तरीके का, इन दोनों मिलकर ये कॉन्फ्रेंस करवाते हैं। और ये जियो पॉलिटिक्स हो गई, जियो इकोनॉमिक्स हो गई, तो जो एशिया का जो बेसिकली जो स्ट्रक्चर है इंडिया के क-, के कंटेक्स्ट में, ये सब डिस्कस किया जाता है, काफ़ी लोग आते हैं इसमें। एक संग्रीला डायलॉग चलता है, ये ट्रैक वन है, इंटर गवर्नमेंटल लोग आते हैं, सिक्योरिटी फॉर्म है ये, ठीक है। एक इंडिपेंडेंट थिंक टैंक है आई आई एस एस, ठीक है, इसका नाम फुल फॉर्म है international institute of strategic studies, ये करवाता है। इसमें डिफेंस मिनिस्टर हो गए, परमानेंट हेड ऑफ मिनिस्ट्रीज हो गए, मिलिट्री चीफ होते, होते हैं एशिया पैसिफिक स्टेट्स के, वो सब आते हैं और बातें करते हैं हर साल, ठीक है। और संग्रीला जो डायलॉग के अंदर संग्रीला जो वर्ड है ना, ये वहाँ का होटल है, उसके नाम पे पड़ा हुआ है ये म्यूनिख सिक्योरिटी। अब इनसे बड़ा जो सबसे बड़ा चीज़ है वो है म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस। ये म्यूनिख में होती है, म्यूनिख कहाँ, जर्मनी में है, नाइनटीन सिक्सटी थ्री में स्टार्ट हुआ था। ये लार्जेस्ट गैदरिंग है वर्ल्ड की एक तरीके से। यहाँ काफ़ी हेड ऑफ स्टेट आते हैं, गवर्नमेंट एंड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन आती है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जाते हैं, अपने arm forces, scientist, civil society वगैरह जाते हैं, ठीक है। अपना अरुण डोभाल भी जाके, सॉरी अब मैं क्या नाम है उनका, अपने जो डोभाल साहब हैं एन एस ए, वो भी जाके आए थे। वी हैव नेक्स्ट, हाँ अब ये एक बार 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 न्यूज चलता रहता है। जल मित्र क्या होता है, हर बार न्यूज़ में आएगा। सूर्य मित्रा क्या है, ऊर्जा मित्र क्या है और कोल मित्रा क्या है। तो पहले दो तो है ये अपने आदमी, मतलब ये पर्सन होंगे। जल मित्रा क्या है, जल क्रांति के अंदर क्या करेंगे, जो जलग्राम एक बताया था मैंने आपको, ऐसे ही क्या करेंगे, जहाँ पे भी ये प्रॉब्लम चलेंगे, जहाँ भी ये प्लान जो इंप्लीमेंट किया जाएगा, वहाँ पे कुछ लोग जो वाटर जो रिसोर्सेज इन्वॉल्व होंगे उनको प्रॉपर ट्रेनिंग देके अवेयरनेस प्रोग्राम में उनको यूज़ किया जाएगा, ठीक है। तो वो जल मित्रा हो गया। सूर्य मित्रा के अंदर क्या करेंगे, एक ये कोर्स बनाया उन्होंने जिसमें छः तीन महीने का कोर्स होगा, स्किल डेवलपमेंट करवाया जाएगा और उनको जो सोलर पावर प्लांट और इक्विपमेंट के ऑपरेशन के लिए, इंस्टॉलेशन के लिए, कमीशनिंग के लिए, मेंटेनेंस के लिए ये बंदों को ट्रेन करेंगे ताकि फिर वो उसमें यूज़ किया जा सके। तो एक तरह से इंप्लॉयमेंट वो प्रोग्राम हो गया और ये मेक इन इंडिया का पार्ट है, याद रखना। ये ऊर्जा मित्र में क्या होता है, इन्होंने डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम ने एक, एक, एक नंबर दिया था, ये four one four zero zero one, उसमें ऊर्जा मित्र था। आप कहीं भी फ़ोन कर सकते हो और अपडेट ले सकते हो कि भैया बिजली गई क्यों है, कैसे आएगी, कब आएगी, ठीक है। एक ऊर्जा ऐप बना दी उन्होंने, ऊर्जा मित्र ऐप, किसने, इसने, मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने। उसके ऊपर आप पूरा सब कुछ देख सकते हो, क्या सिस्टम चल रहा है, कितना इलेक्ट्रिक हो गया, ठीक है। फिर उन्होंने गव ऐप वन ऐप बनाई थी थोड़े दिनों पहले और गव टू भी आ गई है। रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन का जो पूरा स्टेटस है वो आप वहाँ चेक कर सकते हैं। Then we have a coal Mitra web portal, coal Mitra web portal है, ठीक है। तो याद रखना पहले दो आदमी है, नीचे वाले दो क्या वेब पोर्टल है, ठीक है, ये ऐप है और ये वेब पोर्टल है। इसमें क्या करेंगे हम, ये फ्लेक्सिबिलिटी दिखाने के लिए है, ताकि यहाँ पे क्या करें, flexibility in the utilization of domestic coal by transferring the reserve to more cost efficient state owned or private sector generators, leading to lower generation cost and ultimately lesser cost of electricity for the consumers. तो ये क्या करेगा, वेब पोर्टल के ऊपर दो बंदे आएंगे, स्टेट वाले भी आएंगे, सेंट्रल भी आएंगे, ठीक, कंपनीज आएंगे, जनरेशन कंपनीज, और वो अपनी इन्फॉर्मेशन बताएंगे कि हम इतना करेंगे, ऐसे करेंगे, उसे वहाँ पे डिसाइड करेंगे। वेब पोर्टल के ऊपर ये पूरा सिस्टम चलेगा और आपस के अंदर ये पूरा मतलब जो फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी, आप कहाँ से खरीदोगे, कैसे खरीदोगे, कितना रेट लगाओगे, तो उस थ्रू की ये आप एक तरीके से ये पूरा कोऑर्डिनेशन होगा वहाँ पर, ठीक है। इसमें कुछ खास मिला नहीं था मुझे नेट पर बताने के लिए, तो मुझे इतना ही समझ में आया था, तो मैंने बता दिया आपको। लेट्स सी फ्यूचर में कुछ मिलता है तो बताऊंगा। कंप्लीट हो गया video. Thank you, thank you very much.